हेलो दोस्तों, welcome to the LS Technic classes. दोस्तों मैं लोकेश स्वागत करता हूं आपका LS Technic क्लासेज पर। और दोस्तों आज की इस क्लास में हम पढ़ने वाले हैं MS word के होम टैब का पैराग्राफ ग्रुप जो है उसमें एक कमांड है हमारे पास Borders. तो बॉर्डर कमांड का हम प्रयोग करेंगे। बॉर्डर का यूज क्या होता है, कहाँ कहाँ हम बॉर्डर लगा सकते हैं इस कमांड से। इस कमांड से दोस्तों हम टेक्स्ट पर बॉर्डर लगा सकते हैं। जैसे कि हम यहाँ पर टेक्स्ट ले लेते हैं और टेक्स्ट को सेलेक्ट करते हैं। सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ आपको इसके चारों तरफ जिस भी तरफ बॉर्डर लगाना है उस साइड को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ से बॉटम बॉर्डर यूज लेंगे। बॉटम बॉर्डर पर क्लिक किया तो यहाँ आप देख सकते हो पैराग्राफ जहाँ लास्ट में ख़त्म हो रहे हैं, जो सेलेक्टेड रेंज है उसके लास्ट में बॉर्डर लग चुका है। दोबारा से हम इसको सेलेक्ट करें, कंट्रोल ए से सेलेक्ट कर सकते हैं शॉर्टकट की सभी को सेलेक्ट करने की। और दूसरा ऑप्शन हमारे पास टॉप बॉर्डर, क्लिक किया तो यहाँ टॉप साइड में यानी ऊपर की साइड बॉर्डर लग चुका है। तीसरी जो ऑप्शन है आपके पास वो है लेफ्ट बॉर्डर। लेफ्ट बॉर्डर पर क्लिक करेंगे तो लेफ्ट साइड में बॉर्डर लग गया है। चौथा नेक्स्ट वो हमारे पास है राइट, तो राइट साइड में आप बॉर्डर लगाना है तो राइट साइड में बॉर्डर लगा सकते हो। तो ये चारों तरफ बॉर्डर लग चुका है दोस्तों जो सेलेक्टेड टेक्स्ट था उसके। और नेक्स्ट जो कमांड है हमारे पास वो है नो बॉर्डर। नो बॉर्डर जो चारों तरफ के या कहीं भी जो बॉर्डर लगा हुआ है उस बॉर्डर को हटा देगा नो बॉर्डर कमांड। नेक्स्ट जो कमांड है हमारे पास वो है ऑल बॉर्डर। ऑल बॉर्डर का काम होता है, जब हमने यूज लिया था लेफ्ट राइट और टॉप बॉटम तो चारों तरफ लगा था, लेकिन अब हमारे पास ऑल बॉर्डर है तो इससे इनसाइड लाइनें भी आ जाएंगी, अंदर की साइड की लाइनें भी आ जाएंगी। जहां जहां पैराग्राफ बटा हुआ है वहां पर अंदर भी लाइनें आ गई हैं, हॉरिजॉन्टल लाइनें। ठीक है दोस्तों, तो ये काम होता है ऑल Borders का। नेक्स्ट कमांड जो है हमारे पास वो है आउटसाइड बॉर्डर। तो पहले हम नो बॉर्डर कर देते हैं, फिर आउटसाइड बॉर्डर का यूज देखते हैं। तो आउटसाइड बॉर्डर इससे पहले भी हमने चार कमांड से लगाया था, बॉटम, टॉप, मिडिल, लेफ्ट और राइट से। तो यहाँ हम आउटसाइड बॉर्डर एक साथ ही चारों तरफ लगाना चाहें, सेलेक्ट करें सभी टेक्स्ट को और यहाँ से और आउटसाइड बॉर्डर में क्लिक करेंगे, क्लिक करें और तो ये चारों तरफ बॉर्डर लग चुका है इसके टेक्स्ट के। दोस्तों ओनली टेक्स्ट के, ये पेज का बॉर्डर नहीं है, ध्यान रहे, टेक्स्ट के चारों तरफ बॉर्डर लगता है, ये पैराग्राफ के चारों तरफ लगता है। नेक्स्ट जो कमांड है हमारे पास है इनसाइड बॉर्डर। तो अंदर की लाइन की लाइन जो है वो बॉर्डर हमें लगाना है तो इनसाइड बॉर्डर पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इनसाइड वर्टिकल बॉर्डर। तो इनसाइड वर्टिकल बॉर्डर अब इसमें हमने इसको बांटा हुआ नहीं है टुकड़ों में, तो इसलिए वर्टिकल बॉर्डर यहाँ पर लगेगा नहीं, तो अभी हम इसको टेबल में यूज लेंगे। नेक्स्ट जो है डायगोनल डाउन और डायगोनल अप बॉर्डर, इनको भी हम टेबल में यूज लेंगे। और हॉरिजॉन्टल लाइन जो है, हॉरिजॉन्टल लाइन का काम क्या होता है, जहां आपका कर्सर रखा होता है वहां ये एक हॉरिजॉन्टल लाइन इंसर्ट कर देता है। मैं एक बार बॉर्डर को हटा देता हूं कम्प्लीटली। तो यहाँ से बॉर्डर पे जाएं और नो बॉर्डर क्लिक कर दिया।
अब मैं यहाँ कर्सर को रखता हूँ और यहाँ अब हमें क्या लेनी है, एक हॉरिजॉन्टल लाइन लेनी है, यानी आड़ी लाइन, क्षैतिज लाइन। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन पर क्लिक करें। ये देखिए दोस्तों, अब बॉर्डर और हॉरिजॉन्टल लाइन में क्या डिफरेंस है, हम यहाँ से बैक स्पेस दबाएंगे तो ये बैक स्पेस से इसको हम काट सकते हैं, जबकि बॉर्डर को हम बैक स्पेस से नहीं हटा सकते। तो ये हॉरिजॉन्टल लाइन जो टेक्स्ट होता है उस लाइन में होती है। इसको हम वापस भी ला सकते हैं, कंट्रोल जेड से आ सकते हैं अंडू करके। नेक्स्ट जो कमांड है हमारे पास ड्रॉ टेबल, टेबल को ड्रॉ करना। तो टेबल ड्रॉ कैसे करेंगे, यहाँ ड्रॉ टेबल पर क्लिक करते ही हमारा जो माउस पॉइंटर है वो बन गया पेंसिल के आकार का। तो पेंसिल के आकार का बन गया है, तो अब यहाँ से हम टेबल ड्रॉ कर सकते हैं। जैसे भी हमने जहाँ भी क्लिक किया तो ये ड्रॉ कर सकते हैं। जहाँ भी आप लाइन खींचोगे लाइन खींच जाएंगी। तो ये देखिए दोस्तों, जिस तरह भी आप लाइन खींचना चाहो वो लाइन खींच जाएंगी। ओके, तो ये आप बॉर्डर ड्रॉ कर सकते हो जैसे भी आप ड्रॉ करना चाहें एक पेंसिल के जरिए। अब वापस हम उन्हीं कमांड्स पे पहुंचे तो देखेंगे दोस्तों, होम टैब पे जाएं और यहाँ ये हमारे पास नेक्स्ट हमारे पास क्या है, व्यू ग्रिड लाइन। लेकिन इससे पहले जो हमारी कमांड्स रह गई हैं इनसाइड वर्टिकल बॉर्डर, तो इसका हम यूज लेंगे। कैसे यूज लेंगे, यहाँ से इनको सेलेक्ट करें, ये हमने सेलेक्ट किया इसको, और सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ से इनसाइड वर्टिकल बॉर्डर पे जाएंगे तो यहाँ ये जो वर्टिकल बॉर्डर है ये हमने क्लिक किया, ये आ तो रहा है हमारे पास खड़ी लाइन है जिनको क्या कहते हैं वर्टिकल बॉर्डर। अब इस पर पहुंचते ही क्या हुआ, देखो लाइव प्रीव्यू चल रहा है, तो ये क्या हो गया, वर्टिकल बॉर्डर जो है हट गए। अब यहाँ से हम क्लिक करें तो पहले एक बार तो हटेंगे क्योंकि यहाँ वर्टिकल बॉर्डर लगे हुए थे। अब इसको हम वापस सेलेक्ट करें तो अब इसमें वापस लाने हैं हमें वर्टिकल बॉर्डर, अभी भी हमें दिखाई नहीं दे रहे जबकि वर्टिकल बॉर्डर है। तो अब यहाँ से जाएं और वर्टिकल बॉर्डर पर आप क्लिक करेंगे, इनसाइड वर्टिकल बॉर्डर, तो यहाँ से क्लिक किया, अब अंदर की जो लाइनें हैं खड़ी लाइन है वो आ चुकी हैं। नेक्स्ट जो कमांड है हमारे पास वो है डायगोनल डाउन बॉर्डर, यानी ऊपर से नीचे की तरफ तिरछी लाइन, ठीक है। नेक्स्ट नीचे से ऊपर की तरफ तिरछी लाइन, तो डायगोनल अप बॉर्डर, तो इस तरह से ये डायगोनल तिरछी लाइनें हो गई हैं जिस सेल में हमारा कर्सर रखा था। यदि हम सभी को सेलेक्ट करके लगाते हैं तो सभी में डायगोनल डाउन और अप बॉर्डर लग जाएंगे। ये क्लिक करें, ये लग चुके हैं देखो, और नेक्स्ट ये लगा दिया, ठीक है दोस्तों। तो दोनों सेल्स में लग चुके हैं। नेक्स्ट हमारे पास क्या है, व्यू ग्रिड लाइन। तो व्यू ग्रिड लाइन का क्या काम होता है, हम एक बार इसको टेब, टेबल को सेलेक्ट करें। टेबल को सेलेक्ट करने के बाद अब यहाँ हम कर दें क्या, नो बॉर्डर, नो बॉर्डर कर दिया। अब आप बाहर क्लिक करके देखो, अब आपको टेबल दिखाई दे रही है क्या, नहीं दे रही दोस्तों। तो आप इसको टेबल को दिखाना है तो यहाँ हम वापस से इसको सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद अब हम क्या करें, व्यू ग्रिड लाइन पर जाएं, जिससे हमें बॉर्डर तो नहीं लेकिन ग्रिड लाइन जरूर दिख जाएंगी। क्लिक किया, अब देखो बार तो ये ग्रिड लाइन आ गई, एंड डॉट डॉट वाली लाइनें आ चुकी हैं, ग्राफ के जैसे ग्राफिकल लाइनें इन्हें बोलते हैं हम। तो ये ग्रिड लाइन आ जाती है। वापस से हमें इन पे बॉर्डर लगाना है तो बॉर्डर अप्लाई करना है, तो बॉर्डर हम यहाँ से लगाएंगे। सेलेक्ट करें और यहाँ से वापस जाके ऑल बॉर्डर क्लिक कर सकते हैं तो बॉर्डर आ जाएगा और व्यू ग्रिड लाइन से व्यू ग्रिड लाइन शो हो जाती है जब हम बॉर्डर को हटा देते हैं। तो नेक्स्ट जो कमांड है आपके पास वो है Borders and शेडिंग। तो Borders and शेडिंग की जो स्टाइल्स चेंज करनी है, एडवांस सेटिंग्स जो है वो है हमारे पास, इसमें क्लिक करें। अब यहाँ आप देख सकते हो इसमें से आपको किस तरह से Borders की सेटिंग्स को सेट करना है। कैसे सेट करोगे, जैसे ऑल बॉर्डर लगाया हुआ है, अब इसमें आपको लाइन की स्टाइल बदल सकते हो। तो लाइन की स्टाइल ट्रिपल लाइन ले रहे हैं हम, यहाँ से ये सेलेक्ट किया और यहाँ से अप्लाई टू क्या है, टेबल है। कलर हम इसका चेंज करना चाहें तो कलर चेंज कर सकते हैं, जैसे येलो कलर या रेड कलर ले, रेड कलर लिया हमने। तो यहाँ प्रीव्यू आपको दिखाई दे रहा है कि आपको ये लाइन जो इफेक्ट आप अप्लाई कर रहे हो वो कहाँ कहाँ दिखने चाहिए। तो अंदर की लाइनों में नहीं दिखाना आपको, चारों तरफ दिखाना है, तो यहाँ से अंदर की लाइनों को हटा दो, इधर यहाँ से भी हटा देंगे वर्टिकल लाइन को भी। तो आप देख सकते हैं प्रीव्यू में भी चारों तरफ ही रेड लाइन दिखाई दे रही है, ट्रिपल लाइन, और अंदर की लाइनें कॉमन रहेंगी। नेक्स्ट यहाँ से इनकी मोटाई भी बढ़ा सकते हैं आप, विड्थ जो लाइनें हैं उनकी मोटाई, और अप्लाई टू कंप्लीट टेबल पे हमें अप्लाई करनी है। ठीक है दोस्तों, किसी सेल पे नहीं, किसी पैराग्राफ में नहीं, किसमें, टेबल में अप्लाई करनी है। ओके, और यहाँ से ओके करेंगे तो देखिए दोस्तों यहाँ ये जो टेबल बनाई थी हमने, इसके चारों तरफ ट्रिपल लाइन वाला जो बॉर्डर लग चुका है। तो इस तरह से हम Borders and Shading Command से एक्स्ट्रा ऑप्शंस का यूज कर सकते हैं, स्टाइल्स चेंज कर सकते हैं। तो ये काम होता है आपका किसका, Borders का। ठीक है दोस्तों, तो ये कमांड आपकी आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही। तो दोस्तों यदि वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें दोस्तों, और अधिक से अधिक शेयर करें। Thank you.